खाद्य पूरक आहार, food supplement ही क्यों? हम स्वस्थ कैसे रहें? एक बात बिल्कुल ही सच कही गई है, जान है तो जहान है, यानी सेहत हजार नियामत। आज के प्रदूषण भरे वातावरण में आधुनिकता की जीवन शैली से उत्पन्न विभिन्न जटिलताओं, प्रदूषण एवं स्वास्थ्य संबंधी बाधाओं को पार करते हुए प्रश्न यह है कि आज के जीवन में हम अपने आप को कैसे स्वस्थ बनाए रहे और कम से कम बीमारी से दूर रहें। इस आधुनिक दौर में आज जो हमारा शरीर है उसकी अधिकांश समस्याएँ बीमारियाँ नहीं हैं, बल्कि अलग अलग प्रकार के डिसऑर्डर और खाद्य सामग्री की अवस्थाएँ हैं, जिनमें मिलावट भी शामिल है। और यदि हम दवाओं का प्रयोग करते हैं तो वह सिर्फ लक्षण को नियंत्रित करती है, जैसे ब्लड प्रेशर, एंजाइटी, कमर दर्द, थायराइड, एनीमिया यानी खून की कमी या हीमोग्लोबिन की कमी, दर्द, गुस्सा, सांस फूलना, घबराहट, बेचैनी और दिल की धड़कन का बढ़ जाना, allergy, asthma, arthritis, cervical pain, disc slip, ulcer, cancer, nervous disorders, sciatica, नपुंसकता इत्यादि इत्यादि। यह सभी शरीर में होने वाली जितनी भी गड़बड़ियां हैं, लक्षण मात्र है और दवाएं इनको नियंत्रित करती है। हम doctor के पास जाते हैं और इलाज करवाते हैं और doctor उपरोक्त लक्षणों का इलाज करके इन लक्षणों को जब तक हम दवा खाते हैं या लेते रहते हैं, यह लक्षण नियंत्रित रहते हैं। जैसे ही हमने दवा बंद की, यह लक्षण फिर पहले से अधिक तीव्रता से उभर आते हैं। तो सवाल यह है कि आखिर हम अपनी बीमारियों को जड़ से कैसे खत्म कर दें और स्वस्थ हो जाएं। इतना ही नहीं, इन लक्षणों को नियंत्रित करने के दौरान जितनी भी दवाओं का सेवन किया जाता है, उसके परिणाम स्वरूप अथवा साइड इफेक्ट के कारण विभिन्न प्रकार की कई नई अन्य बीमारियां उत्पन्न हो जाती है। दवाएं बंद करने के बाद मूल बीमारी तो बढ़ ही जाती है, साइड इफेक्ट से होने वाली बीमारियों के कारण और कई अंगों के प्रभावित होने से जटिलताएं बढ़ जाती हैं, यहाँ तक कि कभी-कभी मरीज को मौत का सामना भी करना पड़ सकता है अथवा किसी भी अंग के फेल होने का सामना करना पड़ सकता है, जिससे मृत्यु भी हो सकती है। कैफीन के कारण भी काफ़ी समस्या उत्पन्न हो सकती है और इलाज के दौरान हम लोग जो आर्टिफिशियल शुगर और अल्कोहल का प्रयोग करते हैं, वह भी काफ़ी नुकसानदायक होता है।
और नियासिन की अधिक मात्रा भी हानिकारक होती है। आज की जीवन शैली में पुनर्तः स्वस्थ रहने के लिए हमारे शरीर को जो पौष्टिकता की आवश्यकताएँ हैं, वो उपलब्ध नहीं है। उनका मानक आधुनिकता के विकास के साथ ही धीरे धीरे कम होता जा रहा है और बीमारियाँ बढ़ रही हैं। हम सभी जानते हैं कि हमारा शरीर अरबों खरबों करोड़ों कोशिकाओं से बना है, जो मिट्टी, पानी, आकाश और हवा, इन पाँच तत्वों से बनती है। आज के समय में हमारी जीवन शैली में बहुत बड़ा परिवर्तन हो चुका है और हम एंटीबायोटिक दवाओं के प्रयोग पर पूरी तरह से निर्भर हो चुके हैं, जबकि हमारा वातावरण अत्यधिक प्रदूषित हो चुका है और जो भी खाने पीने का सामान हम प्रयोग में लाते हैं, वह लगभग लगभग मिलावटी और केमिकल और पेस्टिसाइड युक्त होते हैं। अब आइए स्वस्थ रहने का उपाय जानें और स्वस्थ रहने के लिए खाद्य पूरक अथवा Food Supplement की उपयोगिता को समझें। ऐसे में हमें आवश्यकता है अपने जीवन शैली में थोड़ा सा परिवर्तन लाने की और अपने आदतों में थोड़ा सा बदलाव लाने की, केमिकल दवाओं का उपयोग कम कर देने की, बहुत ही चुनिंदा रूप में आहार लेने की और अपने खाने पीने की चीज़ों को चुनिंदा रखना पड़ेगा। साथ ही जो भी हम भोजन ग्रहण करते हैं उनकी पौष्टिकता बढ़ाना पड़ेगा ताकि हमारे शरीर को संपूर्ण पौष्टिकता प्राप्त हो सके, जिसके लिए हमें Food Supplement खाद्य पूरक की आवश्यकता है अथवा हमें शुद्ध ऑर्गेनिक पद्धति से उच्च कोटि के बने खाद्य पूरकों का सेवन करना चाहिए। इससे सहन शक्ति और इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद मिलती है। यह शरीर की स्टेमिना और ताकत को भी बढ़ाता है, साथ ही मांसपेशियों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है। Food Supplement की आवश्यकता इसलिए भी है क्योंकि विटामिन और खनिज हमारे शरीर को विकसित करने में और कार्य करने में मदद करने के लिए आवश्यक है, जबकि ज़्यादातर लोगों को भोजन से न मिलने वाले पोषक तत्वों की पूर्ति होती है। अगर हम खाद्य पूरक अथवा Food Supplement लेते हैं तो हमारे शरीर को मिलने वाले न्यूट्रिशन और न मिलने वाले न्यूट्रिशन आपस में मिलकर संपूर्ण और स्वस्थ जीवन का निर्माण करते हैं और हमारे कोशिका को इतना स्वस्थ बना देते हैं कि कोशिका पतन शुरू ही ना हो सके और हम हमेशा स्वस्थ बने रहें। ध्यान देने वाली बात यह है कि Food Supplement लेने पर पहले कोशिका का पतन बंद होता है, फिर उसके बाद नई कोशिकाओं का पुनर्निर्माण शुरू होता है। इसीलिए Food Supplement लेना शुरू करने के कुछ समय विलंब से ही फायदा पहुंचता है।
कुछ लोग सप्लीमेंट्स का नाम सुनकर ही इसे नकार देते हैं और दुष्प्रभावों को बताने लगते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। एक बात और, बहुत सारी केमिकल उत्पाद की कंपनियां अपने उत्पाद को herbal उत्पाद बताकर अथवा खाद्य पूरक आहार और food supplement बताकर अपना उत्पाद मार्केट में बेच रहे हैं, जिससे बहुत अधिक प्रतिशत में कंपनी व उनके आयोजकों को लाभ पहुंचता है और बड़ी आमदनी होती है। इसके कारण आम लोगों में भ्रांतियां फैल जाती हैं और वह यह नहीं तय कर पाते कि हमें किस प्रकार का व किस कंपनी का खाद्य पूरक आहार लेना चाहिए। तो यह ध्यान रखें, उत्पाद कंपनी को प्रमाणित करने वाली संस्था किस स्तर की है। किसी भी उत्पाद को प्रमाणित करने वाली संस्था का विश्वसनीय और उच्च स्तर का प्रमाणित होना अति आवश्यक है। खाद्य पूरक अथवा food सप्लीमेंट्स की विशेषताएं। खाद्य पूरक आहार दुनिया में पहली बार 1940 के दशक में उपलब्ध हुए। Food supplement चाहे गोली, पाउडर या तरल रूप में हो, पूरी दुनिया में दो वर्ष की उम्र से लेकर 90 वर्ष तक के उम्र के लोग खाद्य पूरक आहार लेते हैं। एक, यदि खाद्य पूरक प्रमाणिक स्तर का है तो इसमें बिल्कुल भी साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। दो, यदि खाद्य पूरक खुराक उच्च स्तर के बने हैं तो यह चीनी, नमक और पानी का संतुलन अच्छी तरह से हमारे शरीर में बनाए रखने में मदद करते हैं, जिससे ब्लड प्रेशर और डायबिटीज, किडनी और फेफड़े जनित जैसी गंभीर बीमारियों के दुष्परिणाम से बचा जा सकता है। तीन, उच्च क्वालिटी के खाद्य पूरक बनाने वाली कंपनियां केमिकल, आर्टिफिशियल कलर, कृत्रिम सुगंध और पेस्टिसाइड अथवा कीटनाशक का प्रयोग नहीं करती हैं और न ही किसी नशीले पदार्थ का प्रयोग करती हैं। ऐसी उत्पादक कंपनियां पूर्णतः herbal उत्पाद बनाती हैं ताकि उनकी विश्वसनीयता बराबर बनी रहे और वह मानक पर हमेशा खरे उतरे। अब तक तो आप अच्छी तरह समझ ही गए होंगे कि हमारे जीवन में क्यों food supplement अथवा खाद्य पूरक पदार्थों की आवश्यकता है। इनका सेवन करने के पहले अपने खाने पीने का दिन भर का एक चार्ट बना ले और तब doctor से सलाह लेकर अपने चार्ट के अनुसार इनकी मात्राओं का ध्यान रखकर इनका सेवन करें।
doctor का चयन करते समय विशेष ध्यान रखें, उस doctor को herbal उत्पाद की जानकारी होना जरूरी है और उस doctor की प्राथमिकता केमिकल दवाओं के कमीशन से मिलने वाले लाभ ना हो, बल्कि मरीज के हितों पर अधिक ध्यान केंद्रित हो, क्योंकि यदि ऐसा ना हुआ तो कोई भी doctor केमिकल दवाओं की बिक्री से होने वाली आमदनी पर ही केंद्रित रहेगा और herbal उत्पाद के विषय में आपको जानकारी देने में अक्षम रहेगा और आपको उचित सलाह नहीं मिल पाएगी। बेहतर है आप food supplement के बारे में जानकारी रखने वाले doctor से ही सलाह सलाह लें।